अब हम बात करेंगे समीक्षावाद। इसके बाद ध्यान से सुनना, एक बार समझ लो, ठीक है। कॉपरनिकस क्रांति की हम बात करें, कांट दुनिया का महान दार्शनिक था जो पूर्णतः अनुशासनबद्ध था। अब देखो यार, कांट ने की बात करें, कांट सबसे ज्यादा और सबसे पहले प्रभावित था लाइबनिज से, न्यूटन से और उल्फ से। लाइबनिज, न्यूटन और उल्फ तीनों बुद्धिवादी दार्शनिक थे और कांट को ये लग रहा था कि लाइबनिज और न्यूटन पूर्णतः सही हैं। लाइबनिज का प्रभाव और न्यूटन का प्रभाव कांट पर ज्यादा दिखता है। और जब किसी नए दर्शन की बात की जाती थी तो कांट लाइबनिज और न्यूटन के नजरिए से देखता था। लेकिन जब उसे ह्यूम के संशयवाद को पढ़ा कांट ने, तब वह सोचने लगा क्या वास्तव में ऐसा होता है। पहली चीज आप देखो, आप जब उसने ह्यूम को के संशयवाद को पढ़ा तो उसके सामने पहला लाइबनिज है और लाइबनिज उसके लिए आदर्श था कांट के लिए। दूसरी तरफ ह्यूम है, ह्यूम के संशयवाद को पढ़ा, बीच में कांट खड़ा हो गया, एक तरफ लाइबनिज और दूसरी तरफ कौन है? ह्यूम। बीच में कौन खड़ा है? कांट। तो जहां पहले लाइबनिज से प्रभावित था, जब ह्यूम के संशयवाद को पढ़ा कांट ने, तो कांट ने यह सोचा कि क्या वास्तव में लाइबनिज सही है या ह्यूम सही है। तो उसने लाइबनिज को ह्यूम के नजरिए से देखने लगा और ह्यूम को लाइबनिज की नजरों से देखने लगा। ध्यान देना, उसने लाइबनिज को, जैसे मान लेते ये दो लोग हैं, पहले मैं इनके प्रभाव में था, जब मैं इनकी रचनाओं को पढ़ा तो मुझे लगा आखिर दोनों सही कौन है, मैं असमंजस में पड़ गया। तो मैं क्या करूंगा, मैं कांट हूं, ये लाइबनिज है और ये ह्यूम है, तो मैं क्या करूंगा, इनको लाइबनिज की नजरों से देखूंगा और इन्हें ह्यूम की नजरों से देखूंगा।
अरे बात है, कांट ने यही किया। ह्यूम के संशयवाद को पढ़ने के बाद कांट ने ह्यूम को लाइबनिज की आँखों से देखा और लाइबनिज को ह्यूम की आँखों से देखा। परिणामतः दोनों में समन्वय कर दिया और जो समन्वय किया एक क्रांति हो गई दर्शन के क्षेत्र में, जिसको नाम दिया गया कॉपरनिकस क्रांति। ये कॉपरनिकस क्रांति क्यों? कि कॉपरनिकस दुनिया का ऐसा भूगोलवेत्ता जिसने पहली बार बताया कि हमारे ब्रह्मसौर मंडल में केंद्र में कौन है, सूर्य और पृथ्वी चारों चक्कर लगाती है। उसकी पहले मान्यता ये थी कि हमारे सृष्टि के केंद्र में पृथ्वी है और सूर्य क्या करता है, चक्कर लगाता है। ये मान्यता थी। तो पहले की जो प्रचलित मान्यता थी कॉपरनिकस ने बदल दिया। कांट ने दर्शन के क्षेत्र में वैसा ही किया। इसलिए कांट के समीक्षावाद को कहा जाता है कॉपरनिकस क्रांति। अब कांट कहता क्या है? कांट कहता है, एक बार समझना ध्यान से, कांट कहता है कि यह हमारी बुद्धि है, ध्यान देना, यह हमारी बुद्धि है, क्लियर। कांट कहता है ज्ञान के लिए बुद्धि और अनुभव दोनों जरूरी है। यह हमारा अनुभव है। देखो आप, कांट कहता है कि इस अनुभव से संवेदना प्राप्त होती है। ये संवेदना, ये संवेदनाएँ बुद्धि में जाती हैं और फिर क्या होता है, ये सीधे ज्ञान में क्या होता है, कन्वर्ट होता है। आप ध्यान देना, ह्यूम ये कहता है कि हमारी बुद्धि है, ये अनुभव है, ये जो है संवेदना है, ध्यान देना, ये आपकी संवेदना है, इसे उसने कहा कच्चा माल कहा उसने। और ये जो बुद्धि है यह ज्ञान का सांचा है। देखो आप, ये बुद्धि क्या करती है, इन संवेदनों को ज्ञान में क्या करती है, कन्वर्ट कर रही है। इसका मतलब यह होगा कि कांट दुनिया का पहला ऐसा दार्शनिक जिसने ये कहा ज्ञान के लिए बुद्धि और अनुभव दोनों जरूरी है। इस अनुभव से संवेदना की प्राप्ति होती है और बुद्धि उन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करता है। इसका मतलब ये है कि यदि बुद्धि नहीं होगी तो ज्ञान नहीं बनेगा।
इसके पहले लॉक और बर्कले ह्यूम तो बुद्धि की उपेक्षा कर देते हैं, केवल अनुभव की बात करते हैं। इसे कांट कहता है ये लोग ज्ञान की बात तो किए ही नहीं कि ज्ञान के लिए क्या जरूरी है, बुद्धि और अनुभव क्या है, दोनों जरूरी है। क्लियर? अब उसने ये कहा, ये जो ज्ञान है, इस ज्ञान में सार्वभौमता है प्लस अनिवार्यता है। अरे बात, इस ज्ञान में नवीनता है प्लस यथार्थता है। मतलब ये जो सार्वभौम, सार्वभौमता है यह बुद्धि से आती है, और ये जो नवीनता और यथार्थता है, अरे बातें, यह संवेदना से आती है। ऐसा आप देखो, आप इसका मतलब ये है, ध्यान देने इस बात को, कांट क्या कहता है? कहता है यह हमारी बुद्धि है, ये अनुभव है, ये संवेदना आती है। हमारी जो बुद्धि है इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है। हमारा जो ज्ञान है वो सार्वभौम है, अरे बात एक अनिवार्य है, नवीन है और यथार्थ है। ये जो सार्वभौमता अनिवार्यता है वो कहां से आती है? बुद्धि से। एरो ध्यान से बनाना। और जो नवीनता यथार्थता ये कहां से आती है? संवेदना से। हमारा जो ज्ञान है, अब सोचो, नवीन और यथार्थ है, हमारा ज्ञान सार्वभौम अनिवार्य सत्य है। यदि <laughs> संवेदना नहीं होगी तो हमारे ज्ञान में नवीनता और यथार्थता भी नहीं होगी। यदि बुद्धि नहीं होगी तो हमारे ज्ञान में सार्वभौमता अनिवार्यता भी क्या होगी? नहीं होगी। कांट ने यही कहा। लेकिन कांट ने यह कहा, पूरी बात ध्यान देने इस बात को, ये जो कांट है, कांट ये कहता है ये जो बुद्धि है, ध्यान दो, ये जो बुद्धि है ये बुद्धि अतीन्द्रिय है, क्योंकि बुद्धि का क्या अनुभव होता है बताओ? अनुभव नहीं होता। क्लियर? इस बुद्धि को उसने अतीन्द्रिय कहा है, और ये बुद्धि इन संवेदनों को ज्ञान में क्या कर रही है? कन्वर्ट कर रही है। अरे बात, ये जो संवेदना है, ये जो संवेदना है, इसे उसने क्या कहा? विज्ञान कहा। अरे बात है, संवेदना को उसने क्या कहा? विज्ञान। और विज्ञान को क्या कहता? आइडिया, प्रत्यय कहता है। ये तो कहता है। संवेदना को उसने क्या कहा बताओ? विज्ञान का। और विज्ञान को क्या कहते हैं? प्रत्यय। आप एक चीज बताना, ये जो बुद्धि इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट कर रही है, अरे बात है, आप सोचो तो ये जो हमारा ज्ञान बन रहा है ना, ये ज्ञान ये जो है, इसी को कांट ने कहा अतीन्द्रिय प्रत्ययवाद कहा है।
ट्रांसेंडेंटल आइडियलिज्म कहा है कांट ने। पूरी बात ध्यान देना, ये बुद्धि है, ये अनुभव से क्या आ रही है? संवेदना। हमारी बुद्धि इन संवेदनाओं को ज्ञान में क्या कर रही है? कन्वर्ट कर रही है। इस ज्ञान में सार्वभौमता अनिवार्यता कहां से आती है? बुद्धि से आती है। नवीनता यथार्थता कहां से आती है? संवेदना से। इस बुद्धि को अतीन्द्रिय कहा जाता है। क्लियर? अब देखो आप, ये जो बुद्धि इन संवेदनों को क्या, क्या कहा जाता है? विज्ञान। विज्ञान को क्या कहते हैं? प्रत्यय। ये बुद्धि इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट कर रही है, इस ज्ञान को क्या कहा जाएगा? अतीन्द्रिय प्रत्ययवाद कहा जाएगा। क्लियर? चूंकि हमारी बुद्धि संवेदनों को ग्रहण नहीं करती, बल्कि संवेदनों को लेती है, मॉडिफाइड करती है और ज्ञान में कन्वर्ट करती है। इसे कांट ने कहा कि हमारी जो बुद्धि है वह चींटियों की तरह नहीं है जिसका काम सामान जुटाना है। ध्यान देना, वह चींटियों की तरह नहीं है जिसका काम सामान जुटाना है। अरे बात है, वो मकड़ियों की तरह भी नहीं है जो अपने अंदर से जाले का निर्माण करती है, बल्कि वह कैसी है? मधुमक्खियों की तरह है जो विभिन्न फूलों से रस को चूसती है और शहद में क्या करती है? कन्वर्ट। इसीलिए ये कहा जाए, कांट ने कहा बुद्धि चींटी की तरह नहीं है, बल्कि मधुमक्खी की तरह है। अब वो मधुमक्खी की तरह क्यों कहा कांट ने? अरे बात है, मधुमक्खी की तरह कांट ने क्यों कहा? क्योंकि गड ये संवेदना ग्रहण करती है और ज्ञान में क्या करती है? कन्वर्ट कर देती है। ये ये हमारी बुद्धि। बात समझ में आ गई? आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछेगा कि बुद्धि क्या करती है? मधुमक्खी की तरह टिप्पणी करें। अब एक प्रश्न, कांट ने यह कहा हमारी जो बुद्धि है इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है। अरे बात है, लॉक कहता है हमारा जो ज्ञान है वह वस्तु केंद्रित है। बर्कले ने कहा आत्म केंद्रित है, कांट ने कहा बुद्धि केंद्रित है। अब देखो, तो ये जो ज्ञान है, इस ज्ञान के बारे में लॉक ने क्या कहा? लॉक ने यह कहा ज्ञान वस्तु केंद्रित है, क्योंकि ज्ञान की इकाई क्या है बताओ जरा, प्रत्यय है, और प्रत्येक उत्पत्ति किससे होती है? बाह्य वस्तु से। बर्कली ने क्या कहा बताओ? कहा ये ज्ञान आत्मकेंद्रित है। और कांट ने क्या कहा बताओ? ज्ञान बुद्धि केंद्रित है। देखो आप, ध्यान से सुनो इस बात को। ये जो ज्ञान है, ये ज्ञान लॉक का ज्ञान वस्तु केंद्रित है, क्योंकि ज्ञान के इकाई प्रत्यय और प्रत्यय की उत्पत्ति बाह्य वस्तु से। बर्कली ने कहा ज्ञान आत्म केंद्रित है और कांट ने कहा बुद्धि केंद्रित है। लॉक ज्ञान को वस्तु केंद्रित क्यों मानता है? क्योंकि ज्ञान की इकाई प्रत्यय है और प्रत्यय की उत्पत्ति किससे होती है? बाह्य वस्तुओं से। अरे बात है, बर्कली ने आत्म केंद्रित क्यों माना? क्योंकि प्रत्यय की उत्पत्ति कैसे होती है? आत्मा से। और कांट ने क्या कहा? हमारा ज्ञान जो बुद्धि केंद्रित है। आखिर बुद्धि केंद्रित क्यों है बताओ जाना हमारा ज्ञान? हमेशा सिंपल चीज है, बुद्धि केंद्रित इसलिए हमारा ज्ञान क्योंकि बुद्धि संवेदनों को व्यवस्थित करके ज्ञान में क्या कर रहा है? कन्वर्ट कर रहा है। आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछेगा, अरे बात है, पर एक प्रश्न है, ये बुद्धि, ध्यान देना, ये बुद्धि इस ज्ञान को जिस रूप में कन्वर्ट करेगा, अरे बात है, ज्ञान वैसा ही होगा। फॉर एग्जाम्पल, ये मार्कर है, ये मार्कर कैसा मैं नहीं जानता। हमारी बुद्धि इस मार्कर से आने वाली संवेदनों को जिस रूप में कन्वर्ट करेगी, मैं उसे उसी रूप में जानूँगा। तो कांट ने क्या कहा? कांट ने यह कहा कि प्रकृति से संवेदना आ रही है, प्रकृति कैसी है मैं नहीं जानता, प्रकृति से संवेदना आ रही है, हमारी बुद्धि उन संवेदनों को जिस रूप में ज्ञान में कन्वर्ट करेगी, मैं उसे उसी रूप में जानूँगा। फॉर एग्जाम्पल, एक चीज बताओ जरा, क्या ये व्हाइट बोर्ड व्हाइट है? बिल्कुल नहीं। साइंस का नियम क्या कहता है? अक्सर देखा होगा ये व्हाइट क्यों दिख रहा है?
सिंपल चीज है, सन रेज में कितनी रेज रंग होते हैं, अरे बात है, पर मुझे जैसा दिखेगा वो क्या है मैं नहीं जानता, किस कलर का ये, ये भी मैं नहीं जानता, बल्कि मेरी बुद्धि उसे जिस रूप में प्रेजेंट करेगी मैं उसे उसी रूप में जानता हूं। बात समझ में आ गई? इसलिए कांट ने कहा, ध्यान दो, कांट ने यह कहा कि हमारी जो बुद्धि है यह प्रकृति का निर्माण करती है। ध्यान दो, ये जो हमारी बुद्धि है, बुद्धि प्रकृति का क्या करती है बताओ? इसे ही कहा गया कॉपरनिकस क्रांति। ध्यान दो, इसे ही कहा गया कॉपरनिकस क्रांति। बस फिगर आप लोगों को बड़ा बनाना चाहिए था, पूरा स्पेस लेकर के। अब इसमें बहुत कुछ लिखना है। हाँ, तो घर पे एक बार फिर बना लेना आप लोग, या इसका मोबाइल में फोटो क्या करोगे, खींच लोगे और घर पे फिर बनाना, क्योंकि पूरे फिगर में कांट की फिलॉसफी चलेगी। ठीक है, अब देखो आपसे अगला क्वेश्चन पूछेगा, कांट की कॉपरनिकस क्रांति को स्पष्ट करें। अरे बात है, तो कांट क्या कहता है? मैं वस्तुओं को नहीं जानता, वस्तुएँ कैसी हैं। अरे बात, कांट कहता है कि हमारी बुद्धि प्रकृति से आने वाली संवेदनों को जिस रूप में ज्ञान में कन्वर्ट करेगी, मैं उसे उसी रूप में जानता हूं। वस्तुएँ क्या है मुझे कुछ भी नहीं पता, क्योंकि बुद्धि प्रकृति से आने वाली संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है और जिस रूप में कन्वर्ट करेगी मैं उसे उसी रूप में जानता हूं। इसलिए अरे बात है, कांट ने यह कहा कि बुद्धि प्रकृति का क्या करती है, निर्माण करती है। अरे बुद्धि एक जज की तरह आती है, प्रकृति को आदेश देती है। अरे बात है, इसी को कहा गया कॉपरनिकस क्रांति। इसी को कहता है कांट कि हमारे बुद्धि ब्रह्मांड के केंद्र में है। बुद्धि ब्रह्मांड के केंद्र में है, कांट ने यही कहा। यहां तक बात समझ में आई कि नहीं आई? आगे बात है। अब देखो, आप फिर इससे ये पूछा गया, महोदय क्या ज्ञान में विविधता होती है? तो कांट ने कहा हाँ। तो बुद्धि की बारह कोटियाँ बताई, बारह तरीके का जैसे ईंट बनता है, अलग अलग ईंट, जैसा ईंट का शेप चाहिए मिट्टी को उस ईंट के सांचे में क्या कर दो, डाल दो। अब कांट एक अच्छी बात, कांट कहता है कि ज्ञान का आरंभ कहाँ से होता है? अनुभव से, क्योंकि संवेदना नहीं होगी तो क्या ज्ञान बनेगा? अरे बात है। और ज्ञान का स्वरूप कहाँ से आता है? बुद्धि से आता है। क्योंकि ज्ञान के आरंभ की प्रक्रिया यहाँ से शुरू होती है। इसे कांट कहता है कि ज्ञान का आरंभ आरंभ अनुभव से होता है, किंतु ज्ञान की उत्पत्ति कैसे होती है? अब एक चीज बताओ जरा, एक बहुत अच्छी बात कांट के साथ। कांट कहता है, अरे बात है कि मिट्टी है, ईंट का सांचा है। आप सोचो यदि मिट्टी नहीं होगी तो क्या ईंट बनेगा? आप बताओ, मिट्टी को ईंट के सांचे में डाल दो तो जैसा सांचा होगा वैसे ईंट का क्या होगा? इसका मतलब है कि ईंट का आकार कहाँ से आया? सांचे से आया। और शुरुआत कहाँ से हुई? मिट्टी से हुई। इसे कांट कहता है ज्ञान का आरंभ अनुभव से होता है, किंतु ज्ञान की उत्पत्ति अनुभव से, क्योंकि ज्ञान का स्वरूप आ कहाँ से रहा है? बुद्धि से। यदि बुद्धि नहीं होगी, ईंट का सांचा ना हो, मूर्ति का सांचा ना हो, तो क्या मूर्ति बन पाएगी? इसलिए कांट ने यही कहा कि ज्ञान का आरंभ अनुभव से होता है, किंतु ज्ञान की उत्पत्ति अनुभव से नहीं होती। Point clear? कोई दिक्कत? आप देखो यहां एक बहुत अच्छी बात। अब कांट कहता है कि यदि बुद्धि नहीं होगी तो ज्ञान का रूप, संवेदनाएँ ज्ञान का रूप नहीं ले पाएँगी। यदि संवेदना न हो, ध्यान दो, यदि बुद्धि न हो तो ज्ञान का रूप नहीं ले पाएँगे। अरे बात है, आप ध्यान देना। तो कांट कहता है कि बुद्धि के बिना संवेदनाएँ अंधी हैं। बुद्धि के बिना संवेदनाएँ क्या है? अंधी है। क्यों अंधी है? कि बुद्धि के बिना ज्ञान का रूप और संवेदना के बिना बुद्धि क्या है? निष्क्रिय है। कि बुद्धि का काम क्या बताओ जरा। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल, गढ़ ईंट मिट्टी है, ईंट का सांचा नहीं है, क्या मिट्टी ईंट का रूप ले पाएगी? नहीं। और यदि सांचा है, मिट्टी ही नहीं है, तो हमारा सांचा क्या होगा? निष्क्रिय होगा, क्योंकि मिट्टी तो चाहिए ही नहीं। बात समझ में आ गई? यहां भी वही चीज है, देखो आप ध्यान से। अब एक प्रश्न उससे पूछा गया कांट से, कांट एक चीज बताओ, ये बुद्धि इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है? कांट का था हाँ।
क्लियर? तो अगला क्वेश्चन, बुद्धि को शक्ति कहाँ से मिलती है? फिर एक नया प्रश्न उठा। अरे बातें, प्रश्न ये उठा, सबकी बुद्धि तो अलग अलग है, पर सारी बातें सबकी सबकी बुद्धि अलग अलग, संवेदना एक जैसा, फिर भी ज्ञान एक जैसा क्यों होता है? सभी लोग व्हाइट बोर्ड ही क्यों मानते हैं कि सब तो अलग अलग हो, सबकी आत्मा अलग अलग, सबकी बुद्धि अलग अलग, पर सभी लोग ये क्यों मानते हो कि व्हाइट बोर्ड है? एक समस्या खड़ी हुई। अरे बात है, तो कांट कहता है इस बुद्धि को शक्ति किससे मिलती है? बताओ। विशुद्ध आत्म तत्व से बुद्धि को क्या मिलती है? शक्ति मिलती है। अभी देखो, कांट कुछ भी नहीं छोड़ेगा, ठीक है। कहता है कांट, इस बुद्धि को शक्ति मिल कहां से रही है बताओ? इस बुद्धि को शक्ति विशुद्ध आत्म तत्व से मिल रही है, आत्मा से मिलती है। इसका मतलब ये कि आत्मा नहीं होगी तो बुद्धि क्या होगी? निष्क्रिय होगी। तो बुद्धि को शक्ति कहां से मिल रही है? विशुद्ध आत्म तत्व से मिलती है। कांट ने यही कहा। क्लियर? अब देखो, यहां कांट ने दो महत्वपूर्ण काम किया। कांट ने कहा कि बुद्धि अपने आप से कुछ नहीं करती, शक्ति इससे मिलती है, और बुद्धि इसे शक्ति पा पा करके इन संवेदनों को ज्ञान में क्या करती है? कन्वर्ट करती है। अब दो चीजें, कांट ने विशुद्ध आत्म तत्व की बात करके अहम मात्रवाद के दोष से बच गया। अरे बातें क्यों? अहम मात्रवाद का मतलब केवल मैं सत्य हूं, मेरा ज्ञान सत्य है, सबकी बुद्धि अलग अलग है, सबको संवेदना तो स्वाभाविक है, सबकी बुद्धि अलग अलग होगी तो सबका ज्ञान अलग अलग होना चाहिए। हर कोई यही कहेगा मेरा ही ज्ञान सत्य है, यही तो अहम मात्रवाद है। ठीक है, बर्कली में पढ़ चुके हैं अहम मात्रवाद। कांट क्या कहता है कि महोदय, सबकी बुद्धि अलग अलग होने के बावजूद सबके ज्ञान में एक रूपता होती है, क्योंकि सबकी बुद्धि को शक्ति किससे मिल रही है? अब सोचो, जैसे मैंने ये कहा आप सबकी बुद्धि है, ये भी शुद्ध आत्म तत्व है, सभी के बुद्धि को मेरी आत्मा से शक्ति मिलेगी तो स्वाभाविक है मैं जैस रूप में व्हाइट बोर्ड के देखूंगा, आप सभी लोग क्या करोगे? उसी रूप में देखोगे। अरे बात है, आप देखो तो कांट ने क्या किया, विशुद्ध आत्म तत्व को मान करके ज्ञान में एक रूपता को बचा लिया तथा अहम मात्रवाद के दोष से कांट बच गया। क्लियर? अब देखो, ये जो ज्ञान है आपका, अतीन्द्रिय यथार्थवाद, अब इसको समझो जरा इस बात को। अब उसके एक फिगर खींच लो मोबाइल से, और घर पे इसको क्या करोगे, आराम से बना लोगे आप। हाँ? <laughs> अभी चलने दो, देखें। हाँ, अब देखो, हाँ, <laughs> आप ध्यान से सुनो इस बात को, समझ वाली बात है सबको। पीछे आप ध्यान सुनना। अभी देखो आप, पहली बात, यदि आपसे प्रश्न ये पूछा जाएगा कि कांट अहम मात्रवाद के दोष से बच गया तो कर सकते हो? देखो बर्कली ने क्या किया, अहम मात्रवाद के दोष से बचने के लिए किसको माना है? ईश्वर को माना है। सत्यम दृश्यम कार्यम की बात किया, और कांट ने किसकी बात की? अहम मात्रवाद को। एक चीज मैं कहना चाहता हूं आपसे, कांट, रसेल, विटगेंस्टाइन का आंसर जरूर लिखना। समांतर लड़के इसका आंसर लिखते नहीं है। क्यों नहीं लिखते? ज्यादातर उनको कांट समझ में आता ही नहीं है। अरे बात है, अन्यथा कोई कांट पढ़ाता है तो आप कांट लिखोगे तो गणित का नंबर दस में आठ नंबर, नौ नौ नंबर दे देगा। रसल जरूर लिखना है। विटगेंस्टाइन रसल कोई लिखता ही नहीं है। जानते हो लोग क्या करेंगे? ह्यूम लिखेंगे जो आसान है। लोग अस्तित्ववाद लिखेंगे, मूर लिखेंगे जो आगे पढ़ाऊंगा, एयर लिखेंगे जो अस्तित्व जो बहुत आसान है।
और जहाँ इसको आपने छोड़ा, आपके नंबर कम होने शुरू हो जाएँगे। रीजन जानते हो क्या है? कांट से क्वेश्चन पूछा, रसेल से क्वेश्चन पूछा, विटगेंस्टाइन से, तो सौ में दो तीन लड़के लिखते हैं, संतानवे लड़के लिखते ही नहीं इसका आंसर, छोड़ देते हैं वो, और आसान क्वेश्चन की तरफ जाते हैं वो लोग। इसलिए ध्यान से सुनो इस बात को, समझ वाली बात। अब कांट क्या कहता है? ये बुद्धि इन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट कर रही है, लेकिन कांट कहता है व्यवहार का ज्ञान, अरे बात है वास्तविक। क्यों? कि जिसकी संवेदना होगी उसका ज्ञान होगा, और जिसकी संवेदना नहीं उसका ज्ञान नहीं। क्लियर? व्यवहार की संवेदना प्राप्त होती है। अब व्यवहार को उसने क्या कहा? फेनामेना, ये नहीं कहा है? तो व्यवहार की संवेदना प्राप्त होती है, जैसे व्यवहार, व्यवहार का ज्ञान वास्तविक है, उसको अतीन्द्रिय यथार्थवाद। अतीन्द्रिय यथार्थवाद क्यों कहा? अतीन्द्रिय क्या है? बुद्धि। ये क्या है? वास्तविक है। इसको कहते हैं अतीन्द्रिय रियलिज्म, या उसी को कहते हैं हिंदी में अतीन्द्रिय यथार्थवाद। लेकिन परमार्थ क्या है? ईश्वर। उसकी संवेदना प्राप्त होती नहीं, और जिसकी संवेदना नहीं होगी बताओ क्या होगा? उसका ज्ञान नहीं। जिसका ज्ञान नहीं हो तो कल्पना होगा, उसी को क्या कहा? काल्पनिक। इसी को कहा ट्रांसडेंटल कल्पनावाद। <clears throat> कौन? क्यों? क्योंकि व्यवहार की संवेदना प्राप्त होगी। जिसकी संवेदना होगी, एक छोटा सा एग्जाम्पल लूं, मिट्टी होगी, ईंट का साचा हो तो ईंट बनेगा तो वास्तविक बनेगा। मिट्टी ही नहीं है और ईंट का सांचा है, बताओ क्या होगा? ईंट वास्तविक बनेगा? बिल्कुल नहीं। परमार्थ की संवेदना होती नहीं है। क्या किसी ने ईश्वर को देखा है? भाई जिसका अनुभव करेंगे उसकी संवेदना होगी, और जिसकी संवेदना प्राप्त होगी उसका ज्ञान क्या होगा? वास्तविक होगा। क्यों सुमित, बात समझ में आ गई? अब ध्यान से सुनो इस बात को। तो दो चीजें आई, एक आया अतीन्द्रिय यथार्थवाद, और दूसरा क्या है बताओ जरा? अतीन्द्रिय प्रत्ययवाद आ गया। लगता है अब एक समस्या खड़ी। देखो ये जो संवेदना जाती है ना, बुद्धि के सांचे में जाती है। अब एक प्रश्न, कांट कहता महोदय, ये जो संवेदना गुजर रही है, देखा ये जो संवेदना गुजर रही है ये देश है, और ये क्या है? काल है। इसका मतलब है देश काल के द्वार से ही संवेदना गुजरती है। इसका मतलब है कि यदि देश काल ना हो, इसका मतलब देश काल रूपी चश्मा होता है, और उसी चश्मे से हम क्या करते हैं? रीचा तुम्हारी कॉपी में जगह तो बचा ही नहीं। <laughs> हाँ, हाँ, देश काल के द्वार से गुजरती है संवेदना, देश काल के द्वार से गुजर कर ही बुद्धि के सांचे में जाती है। इसका मतलब ये है कि बिना देश काल के द्वार से गुजरे संवेदना बुद्धि के सांचे में नहीं जाएगी। समझ वाली बात है? जैसे आप काला मैं चश्मा पहना हो ना, तो जो रेज आ रही है चश्मे से गुजर रही है कि नहीं गुजर रही है? उसी तरह देश काल रूपी चश्मा है, और जानते हो क्या होगा? हर संवेदना देश काल रूपी चश्मे से गुजरती है और कहां प्रवेश करती है? बुद्धि में। और जो बुद्धि में पहुंची, बुद्धि मारेगा कि उसको क्या करेगा? गड। तो ये बुद्धि याद है संवेदनों को व्यवस्थित करके ज्ञान का क्या करती है? रूप देती है। यही कांट का समीक्षा वाद है। हो गया। हाँ। <laughs> अच्छा, ये ठीक है, बात समझ आ गई। फोटो खींच ले इसका, घर पे बना लेना, वरना क्या हो जाएगा। चले। हाँ, कॉपरनिकस क्रांति ये संवेदनों को व्यवस्थित करती है। प्रकृति कैसा नहीं जानता अमित, आप कैसे हो मैं नहीं जानता, मुझे आपकी संवेदना प्राप्त होती है। आप बुद्धि जिस रूप में कन्वर्ट करेगी मैं आपको उसी रूप में जानता हूं। इसे कांट ने कहा बुद्धि प्रकृति का निर्माण करती है, इसी को कहा कांट ने कापरनिकस क्रांति कहा कांट ने। <laughs> ठीक है, चलिए आगे। अब हम बात करते हैं, चलो आप एक कहानी तो समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब एक प्रश्न, क्या? अच्छा एक बार फिर बता दें, चलो गुड, बना लिया आपने। देखो आप, कांट ने कहा ज्ञान के लिए बुद्धि अनुभव दोनों जरूरी है। ये बुद्धि अनुभव से प्राप्त संवेदना को ज्ञान में कन्वर्ट करती है। इस संवेदना को उसने विज्ञान प्रत्यय माना है, बुद्धि को अतीन्द्रिय माना है। अतीन्द्रिय क्यों? क्योंकि उसका ज्ञान इंद्रियों से गढ़। ये बुद्धि इसे ज्ञान में कन्वर्ट करती है। ज्ञान में सार्वभौमता अनिवार्यता कहां से आती है? बुद्धि से। नवीनता यथार्थता कहां से आती है? इसका मतलब है संवेदना न हो तो ज्ञान नवीन यथार्थ नहीं होगा।
कोई दिक्कत? लेकिन ध्यान देना इस बात को, कांट कहता है कि बुद्धि न हो तो ज्ञान में सार्वभौमता अनिवार्यता नहीं आएगी। ऐसे जितने भी अनुभववादी हैं बुद्धि की बात नहीं मानते, केवल इसकी बात करते हैं। तो कांट कहता है केवल इसकी बात करोगे तो ज्ञान में ये तो होगा किंतु ये नहीं होगा। अब बुद्धिवादी इसकी बात करते हैं, इसकी बात करते नहीं। इसे कांट कहता है बुद्धिवादियों से, बुद्धिवादी महोदय इसकी बात करोगे, इसकी बात नहीं करोगे तो ज्ञान में ये होगा, किंतु ये अब बिना नवीन ज्ञान के ज्ञान का विस्तार नहीं हो सकता। कोई दिक्कत? चूंकि बुद्धि इन ध्यान दो, संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है। ऐसे कांट कहता बुद्धि मधुमक्खी की तरह है जो विभिन्न फूलों से रस को चूसती है और शहद में कन्वर्ट करती है। तो बुद्धि चींटी की तरह नहीं है जिसका काम केवल सामान जुटाना है। वह मकड़ी की तरह नहीं है जो अपने अंदर अंदर से जाले का निर्माण करती है, बल्कि वह तो मधुमक्खी की तरह है जो विभिन्न फूलों से रस को चूसती है और शहद में क्या करती है, कन्वर्ट करती है। Point clear? आप एक चीज ध्यान देना इस बात, चूंकि बुद्धि इसको कन्वर्ट करती है, जिस रूप में कन्वर्ट करेगी मैं उसे उस रूप में जानता हूं। जैसे कांट ने कहा बुद्धि प्रकृति का निर्माण करती है, प्रकृति का ऐसा मैं नहीं जानता, बल्कि बुद्धि प्रकृति से प्राप्त संवेदनों को जिस रूप में कन्वर्ट करेगी मैं प्रकृति को उसी रूप में जानूंगा। इसी को कहा गया कॉपरनिकस क्रांति। क्लियर? अब एक चीज ध्यान देना इस बात को, कांट ने यह कहा कि हमारा जो ज्ञान है बुद्धि केंद्रित है, लॉक कहता है वस्तु केंद्रित है, बर्कले कहता आत्म केंद्रित है, और कांट ने क्या कहा? लेकिन ये जो हमारी बुद्धि है, ध्यान देना, संवेदना देश काल के द्वार से गुजर करी बुद्धि के सांचे में जाती है। अरे बात है, यदि बुद्धि ना हो तो ज्ञान का रूप ले नहीं पाएगा, ये ना हो तो ये निष्क्रिय होगा। इसे कांट ने कहा संवेदनों के बिना बुद्धि निष्क्रिय है और बुद्धि के बिना संवेदना क्या अंधी है, तो ज्ञान का रूप नहीं ले पाएंगी। अरे बात, इस बुद्धि को शक्ति इससे मिलती है। इसे सबकी बुद्धि अलग अलग होने के बावजूद सबके ज्ञान में एकरूपता होती है, क्योंकि शक्ति क्या होती है? तो आप सबके ज्ञान में जो एकरूपता है ये विशुद्ध आत्म तत्व की एकरूपता है। आप सभी लोग पोडियम के एक जैसा दिखते हो, व्हाइट बोर्ड को एक जैसा दिखते हो, क्यों एक जैसा देख रहे हो सभी लोग? तो इस क्लासरूम में जो एकरूपता है वो आपकी बुद्धि की नहीं है, किसकी है? विशुद्ध आत्म तत्व की। इसे कांट कहता है ज्ञान में एकरूपता, जगत में एकरूपता का आधार विशुद्ध आत्म तत्व है। पर कांट ने इसको मान करके अहम मात्रवाद के दोष से उसी तरह बच गया जिस प्रकार बर्कले ने ईश्वर की सत्ता मान करके अहम मात्रवाद के दोष से क्या हो गया, बच गया।
लगता है मेरी बात समझ में? अब एक प्रश्न, कांट कहता है जिसकी संवेदना होगी उसका ज्ञान वास्तविक होगा। क्लियर? अब देखो, व्यवहार की संवेदना प्राप्त होती है, जैसे व्यवहार के ज्ञान वास्तविक, उसको अतीन्द्रिय यथार्थवाद कहा। परमार्थ की संवेदना प्राप्त नहीं होती, जैसे परमार्थ का ज्ञान क्या होगा? काल्पनिक होगा। उसको इसने क्या कहा बताओ? अतीन्द्रिय प्रत्ययवाद कहा है। और यही कांट की फिलॉसफी है। पर आलोचकों ने कांट से कहा, कांट बुद्धि से ज्ञान में कन्वर्ट करती है, क्या ये प्रूफ हो पाया है? मनोवैज्ञानिकों ने कहा। कांट एकदम तिलमिलाया होगा। दूसरी बात, कांट के आलोचकों ने कहा, महोदय आप तो केवल ये बताते हो बुद्धि इसको ज्ञान में कन्वर्ट करती है, इसका आप तो केवल ज्ञान की व्याख्या कर रहे हो, नवीन ज्ञान की उत्पत्ति कैसे होगी ये तो बताओ। बात समझ वाली बात है। एक बड़ा सा रीजन अंत में कहा जाता है, हेगल कहता है कांट के दर्शन में दो दोष जानते हो, परमार्थ और व्यवहार का द्वैत पैदा हो गया, द्वैत। और कांट से पूछा गया ये संवेदना कहां से आ रही ये तो बताओ। कांट कहता मैं नहीं जानता, एकदम ह्यूम की तरह, मैं नहीं जानता। लॉक कहता है वायु वस्तु से आती है, बर्कले कहता आत्मा से आती है, कांट कहता मुझे नहीं पता कहां से आती है। हरी बात है, बल्कि मैं केवल ये जानता हूं कि हमारी बुद्धि उन संवेदनों को ज्ञान में कन्वर्ट करती है, मैं केवल ज्ञान को जानता हूं। स्पेस और टाइम, क्योंकि हम सब के सब कहां रह रहे हैं? स्पेस और टाइम है। रूपा, तुमको स्पेस और टाइम से निकाल दिया रूपांशी, क्या कोई ज्ञान होगा? बिल्कुल नहीं होगा। इसलिए हमारा जो भी ज्ञान है वो स्पेस और टाइम में हो रहा है। आप इस क्लासरूम में बैठी हो ना, स्पेस में बैठी हो, एक टाइम में बैठी हो, इसमें कितना बज रहा होगा? <laughs> दस बज रहा होगा, सवा दस। अब बताओ जरा, बिना टाइम स्पेस के क्या कुछ भी संभव है? तुम्हारी सत्ता भी नहीं होगी। तो हमारी जो बुद्धि है वो भी तो स्पेस और टाइम में है नहीं। इसका मतलब स्पेस और टाइम को माने बिना, हाँ नहीं, परमार्थ कहता है ईश्वर देश काल से परे है, जो देश काल से परे उसकी संवेदना नहीं, जिसकी संवेदना नहीं उसका ज्ञान है वो केवल काल्पनिक होगा। इसे ईश्वर के बारे में जो लोग दावा करते हैं उनका दावा काल्पनिक है, वास्तविक नहीं है। क्योंकि आ, ईश्वर तो देश काल से परे है। क्या किसी ने ईश्वर को देखा है? नहीं देखा है? बताओ जरा, किसने नहीं देखा है ईश्वर को? और जब इस, ये अलग चीज है कि एक महोदय है यूपी में जो डीआईजी क्या थे वो राधा बन गए, देखा होगा आपने, कभी सुना होगा, चर्चा में थे और एक लड़के से बात हो रही थी, उसने कहा कि सर उनका जो ऑफिसर है डीएम, कहा अचानक अध्यात्म की ओर मुड़ गया वो।
और उसका एकमात्र लक्ष्य बन गया। अरे बातें, गरीबों की सेवा करना। कहा एक डीएम अब अचानक वो रिजाइन देने के कारण आए, पर इस समय पश्चिमी चंपारण में डीएम है वो। तो कह रहा कि पता नहीं क्या बात है, कहा मजा नहीं है लाइफ में डीएम बनने में, मेंटल सेटिस्फेक्शन नहीं है। कहा जो मजा नहीं होता है आता पढ़ाने में या गरीबों की सेवा करने में, मेंटल सेटिस्फेक्शन चाहिए, पैसा नहीं चाहिए। तो वो व्यक्ति भी सुनने के रिजाइन देने के एकदम बाल उल साफ करवा करके जो नहीं होता है तिलक उलक लगा करके शादी। अब तो स्थिति ये है कि सब कुछ, और जब कहता घर का मान लो डीएम ही सब कुछ छोड़ देगा तो घर वाले क्या जीने देंगे? नहीं देंगे। हाँ देखो, हाँ वो उसने खुद कहा कि सर मुझे आप इतना पैसा दे दिए ताकि मेरी आजीविका चलती रहे, तो मैं खुद ही आना चाहता हूँ पढ़ाने। सेटिस्फेक्शन नहीं हुई। उस व्यक्ति को भी एसडीएम है और बिहार पीसीएस का टॉपर है वो। एक और व्यक्ति वो खुद फोन करके परसों कहा सब कुछ है पर सर मेंटल सेटिस्फेक्शन नहीं है, पैसा बहुत है, सर्वेंट है, सब कुछ सिक्योरिटी है, पर मानसिक संतुष्टि नहीं मुझे। अब मेंटल सेटिस्फेक्शन चाहिए। कहा इसका भी आनंद ले लिया नहीं, आप क्या चाहते हैं? कहा बस मैं चाहता हूं चार घंटा पढ़ाऊं। तो मैंने कहा आइए, पर मैं पैसा नहीं दे पाऊंगा। कहा नहीं सर इतना तो दे दीजिए, महीने का खर्च मेरा तीस पैंतीस हजार, ताकि मेरा खर्च क्या हो चलता रहे। हमने ठीक है। तो उनका ये अभी उन्होंने कहा कि सर मैं बारह महीने में तीन महीने छुट्टी ले लूंगा, मुझे फ़ोन कीजिएगा क्लास के लिए। तो पढ़ाना चाहिए, क्लास लिए वो पहले, फिर वो क्लास लेना चाहते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ ना, मानसिक संतुष्टि, यहाँ पे देखो जरा यह बात, कांट क्या कहता है? ईश्वर तो देश काल से परे है, जो देश काल से परे है। हाँ क्या है? कांट एग्जैक्ट उसकी व्याख्या नहीं की, बस विशुद्ध आत्म तत्व है पर उसका भी अनुभव नहीं होता। वह अनुभव से क्या है? परे की चीज है। पर बुद्धि को शक्ति मिलती किससे? क्या आपने आत्मा को देखा है नीरज? नहीं देखा है। पर आपकी आत्मा को शक्ति मिल रही कि नहीं मिली? वो शक्ति निकल जाए। आप रोबोट हो, रोबोट में बैटरी तो चाहिए, एनर्जी, एनर्जी खत्म। ये है। चले आगे। हाँ जी, कौन? इंद्रिय से परे को कहते हैं अतीन्द्रिय, जिसका ज्ञान इंद्रियों से ना हो। कौन? गुड। अतीन्द्रिय किसको कहते हैं? बुद्धि को। कांट अतीन्द्रिय किसको कहा है? बुद्धि को। बुद्धि किसको ज्ञान में कन्वर्ट करती है? संवेदनों को। उसी को अतीन्द्रिय यथार्थवाद। बुद्धि तो ज्ञान में कन्वर्ट करती है, अब बुद्धि को क्या कहा उसने? अतीन्द्रिय।